अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel Easy to Understand. Today our new topic name is Krebs cycle. Krebs cycle sir Hans Krebs ने 1937 में डिस्कवर किया। Kreb cycle के दो और नाम है, citric acid cycle और tricarboxylic acid cycle. Krebs cycle किस बेस पे कहा गया कि सर हैंस क्रेब के नाम में क्रेब आता था, उसने अपने नाम की बेस पे इसको Kreb cycle कहा, Kreb cycle. और citric acid cycle जो है,
इसीलिए भी कहते हैं कि सिट्रेट की जो सिंथेसिस होती है ना, उसको सिट्रिक एसिड भी कहते हैं। इस बेस पे इसको citric acid cycle का नाम भी दिया है।
और ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड जो है, इसी साइकिल में एक सिट्रेट प्रोडक्ट बनता है जिसमें तीन कार्बोक्सिलिक एसिड पाए जाते हैं। Tri means three carboxylic acid बनता है, इस साइकिल में यूज़ होता है, जिसकी बेस पे इसको ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड का नाम दिया गया। जब कंप्लीट ऑक्सीडेशन होती है, एसिटाइल एक कोएंजाइम है हमारे पास, तो हमारे पास दो आते हैं, एक कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ये दोनों प्रोडक्ट पाए जाते हैं Kreb cycle में। फर्स्ट जो हमारा स्टेप है Kreb cycle का, अगर उसकी बात करें तो सिट्रेट है, उसमें सिट्रेट क्या करता है कि छः कार्बन कंपाउंड होते हैं, इसमें छः कार्बन कंटेन करता है ये citrate, formed by binding of acetyl C O A with oxal acetate. ये जो ऑक्सल एसीटेट है ना, ये एसिटाइल सी ओ के साथ मिलता है और सिट्रेट है, और इसी तरह आगे अपना साइकिल को कंटिन्यू करता है। टोटल जो Kreb cycle में स्टेप्स हैं वो एट स्टेप्स हैं। Total eight steps of citric acid cycle are series of redox, dehydration, hydration and decarboxylic reaction. In eight steps में क्या होता है कि हमारे पास रिडॉक्स रिएक्शन भी पाया जाता है, डिहाइड्रेशन भी होती है, हाइड्रेशन भी होती है और डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन भी पाए जाते हैं। Kreb cycle में जो हमारे पास आते हैं, ऑक्सीडेशन होती है, डिहाइड्रोजनेशन होती है, डीकार्बोक्सिलेशन होती है, हाइड्रेशन होती है और डिहाइड्रेशन होती है। इनके बारे में जानते हैं कि ऑक्सीडेशन क्या करता है, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। ऑक्सीडेशन में क्या होती है, हाइड्रोजन की रिमूवल होती है, जबकि गेन ऑफ ऑक्सीडेशन ऑक्सीजन होता है। डिहाइड्रोजनेशन जो है रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन होगा इसमें। डीकार्बोक्सिलेशन में क्या होगा, removal of carbon dioxide. Hydration में क्या होगा, addition of water, and dehydration में क्या होगा, removal of water. Krebs cycle जो है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, अगर Kreb cycle जो है एक सेंट्रल MetabolicPathway है जो परफॉर्म करता है essential function of oxidizing nutrient to support cellular bioenergetics, यानी जो सेलुलर Bioenergetics होते हैं जिसमें सेल्स के जो स्टोर करता है अपनी energy को, उसको ऑक्सीडाइज करता है, उसको न्यूट्रिएंट्स देता है। और ये किसके थ्रू हो रहा है, Kreb cycle के। Occurs in every living cell mitochondria. ये हमारे सेल में जो हर सेल लिविंग सेल है उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। Mitochondria the power house of cell, उस सेल में पाया जाता है, उसके मैट्रिक्स में ये परफॉर्म होता है Kreb cycle.
Krebs cycle को स्टार्ट करने से पहले उसके कुछ निमोनिक्स हैं जिससे आपको और इजीली तौर पे याद हो जाएगा कि इन सब प्रोडक्ट्स के बाद कौन सा प्रोडक्ट होगा और एक तरतीब याद रहेगी। सबसे पहले है officer can I keep super smiling for money. Officer से ऑक्जेलो एसीटेट, सी से citrate, I for isocitrate, K for alpha ketoglutarate, super for succinyl, smiling for succinate, F for fumarate and M money जो है वो हमें मलेट बताएगा। Krebs cycle के साइकिल को स्टार्ट करने से पहले इसमें N A D H and F A D H की प्रोडक्शन होती है और सिंथेसिस होती है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि NADH और FADH2 है क्या। NADH जो है निकोटाइनामाइड एडिनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड है, इसकी फुल फॉर्म, इसको शॉर्ट फॉर्म कहेंगे NADH की। वाइल FADH2 जो है उसको कहेंगे फ्लेविन एडिनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड, ये इसकी फुल फॉर्म है। और Energy rich molecules that carry electrons and essential for cellular respiration. NADH और FADH जो हैं ये energy से रिच मॉलिक्यूल्स हैं जो कैरी करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को और cellular respiration में के लिए असेंशियल होते हैं। cellular respiration क्या है? cellular respiration वो प्रोसीजर है जिसमें respiration हमारे हम जो फूड लेते हैं वो एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस में होता है, वो मज़ीद सिंपल सब्सटेंस में जाता है और इस सिंपल सब्सटेंस से जो हमें energy रिलीज़ होती है वो ATP के फॉर्म में हाँ, स्टोर हो जाती है। इस प्रोसीजर को हम कहेंगे cellular respiration. तो ये cellular respiration में NADH and FADH essential role play करते हैं। जो है हमारे बॉडी जो cellular respiration है उसके थ्री स्टेप्स हैं। थ्री स्टेप्स में जो फर्स्ट पे होता है वो होता है ग्लाइकोलिसिस और सेकंड स्टेप जो है वो Krebs cycle है, third one is electron transport chain. Krebs cycle के स्टार्ट होने से पहले ही ग्लाइको Krebs cycle glycolysis शुरू होता है, जो ग्लाइकोलिसिस से जिससे हमें acetyl-CoA मिलता है। और ये कर रही हूँ एरोबिक रिस्पायरेशन की बात कर रही हूँ। जो सेलुलर सबसे पहले स्टार्ट होगा ऑक्जेलो एसीटेट। ऑक्जेलो एसीटेट जो है फोर कार्बन पे मुश्तमिल होता है और ये मॉलिक्यूल तैयार होता है मैट्रिक्स माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। ये आगे कन्वर्ट होगा acetyl-CoA में। एसिटाइल ग्लो ए कैसे को ए जो है हमें कैसे मिला है? ग्लूकोज की ब्रेकडाउन से होते हुए पायरुवेट चेन से होते हुए acetyl-CoA मिला है। उसके बाद जो को ए है वो रिलीज़ हुआ है, को, को ए रिलीज़ हुआ है फॉर अनदर पायरुवेट से अटैचमेंट होगी और फिर यही प्रोसीजर स्टार्ट होगा। फिर ये acetyl-CoA जो है सिट्रेट में जब को ए रिलीज़ हुआ है तो सिट्रेट में फॉर्म हुआ है। सिट्रेट से ये डायरेक्ट आइसो इस सिट्रेट में हुआ है। आइसो सिट्रेट जो है सिट्रेट का आइसोमर है। आइसोमर क्या होता है? आइसोमर कहते हैं having same chemical formula but different structural formula.
आइसोसिट्रेट से देन ये कन्वर्ट हुआ है अल्फ़ा कीटोग्लूराटेट इसमें कन्वर्ट हुआ है। और इसमें क्या हुआ है कि NADH जो है, N, NAD प्लस जो है ये NADH में कन्वर्ट हुआ है। NADH जो है इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो होते हैं in the form of hydrogen में होते हैं, और ये NADH की सिंथेसिस हुई है और ये NADH बन गया। और इसी दौरान जो आइसोसिट्रेट से अल्फ़ा कीटोग्लूरेट में ना कार्बन डाइऑक्साइड जो है निकलती है, और अल्फ़ा कीटोग्लूरेट से डायरेक्ट ये जाएगा सक्सीनाइल CoA में, और ये सक्सी ये जाएगा सक्सीनाइल CoA में। इसी दौरान NADH को कन्वर्ट होता है NADH और NADH की सिंथेसिस होती है और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज़ होगा, और ये सक्सीनाइल को ए जो है सक्सीनेट में होगा। यहाँ पे एडिनोसिन डाइफॉस्फेट जो है वो फॉस्फेट साथ मिलेगा और ATP से मिलेगा। ATP के एक्चुअली GTP के इक्वल है, तो यहाँ मैंने दोनों लिख दी है। फिर सक्सीनेट जो है वो फ्यूमरेट से मिलेगा और यहाँ पे वो FAD जो है कन्वर्ट होगा FADH2 में। फिर फ्यूमरेट जो है मलेट में जाएगा और यहाँ पे मलेट और फ्यूमरेट के जो दरमियान जो है वाटर, वाटर की एडिशन की जाएगी। मलेट से दर, फिर ऑक्सैलो एसीटेट बनेगा और NAD जो है वो दोबारा से NADH की सिंथेसिस करेगा। फिर ऑक्सैलो एसीटेट से ये एसिटाइल को ए बनेगा और इसी दौरान ये Krebs cycle का जो पूरा साइकिल है ये पूरा चल, चलता रहेगा और ये दो दफ़ा चलेगा। एसिटाइल को ए से डायरेक्ट ये दोबारा साइकिल रन होगा। हमें पता है कि जो पायरुवेट है उसमें दो एसिटाइल सी ओ ए होते हैं, इसीलिए ये जो साइकिल है ये दो बार रन हुआ है और इसमें जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे कि हमें पता है यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड दो दफ़ा पाया गया, तो अगर दो कार्बन डाइऑक्साइड है इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो फोर कार्बन डाइऑक्साइड हमारे पास इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट अगर हम यहाँ देखें NAD कितने आए हैं, वन टाइम एक, दो और तीन, तीन दफ़ा NADH की प्रोडक्शन हुई है, उसकी सिंथेसिस हुई है, तो ये थ्री को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आंसर आएगा। इसी तरह FADH कितनी दफ़ा, सिर्फ हमारे पास एक दफ़ा आया है, वन टू ज़ा टू, टू हमारे पास ये एक, टू टाइम्स आएगा। और ATP हमारे पास सिर्फ एक टाइम है, लेकिन चूँकि ये Krebs cycle दो दफ़ा रन होता है तो इसको टू ATP आएगा। नेक्स्ट मैं लिख के आपको बता देती हूँ। लास्ट रिजल्ट में हमें कितने मिले हैं, carbon dioxide four carbon dioxide, six NADH, two FADH मिलेगा और लास्ट पे टू ATP, जिसको हमने GTP भी कहा था। Krebs cycle का यही टॉपिक यहाँ पे एंड होता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.